आज हम इस वीडियो में जानेंगे नेशनल हेल्थ मिशन, जिसमें एनएचएम सीएचओ की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। Staff Nurse की भी आपको इसमें पोस्ट मिल जाएगा। आप इसमें कैसे आवेदन करेंगे इसके बारे में आपको सारा प्रोसेस हम दिखाएंगे। इस वैकेंसी के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन डिटेल्स पहले हम जानते हैं। ये वैकेंसी यूपी की ओर से एक्टिवेट किया गया है, नेशनल हेल्थ मिशन की ओर से, जिसमें आपको सीएचओ और Staff Nurse की वैकेंसी पोस्ट जारी की गई है। ये फॉर्म 28/10/2024 से अप्लाई होना स्टार्ट हुआ है। इसकी लास्ट डेट 17 नवंबर 2024 है। एडमिट कार्ड और एग्जाम की जो डेट है वो अभी निर्धारित नहीं किया गया। इसमें किसी भी कैटेगरी के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी नहीं है, बिल्कुल फ्री आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें टोटल 7401 वैकेंसी पोस्ट जारी किया गया है। 21 से 40 वर्ष के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। आपका जो डेट ऑफ बर्थ लिया जाएगा 17 नवंबर 2024 से एज काउंट होगा। एनएचएम सीएचओ की वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, आपके पास अगर बीएससी नर्सिंग के कोर्स है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। यदि आपके पास बैचलर डिग्री बीएससी नर्सिंग की क्वालिफिकेशन, इंटीग्रेटेड सीसीएचएन की क्वालिफिकेशन है नर्सेस की, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आपकी ये क्वालिफिकेशन रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए नर्सिंग इंडियन काउंसिल में या तो स्टेट नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए, तभी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सो जिनके पास ये वैकेंसी है वो अप्लाई कर सकते हैं। आपकी कैटेगरी में कितना पोस्ट आएगा वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग पोस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कितना पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। सो कंप्लीट जानकारी के लिए आप notification को भी डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। हम फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो दिखाएंगे। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है। इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। आप लिंक को फॉलो करेंगे, डायरेक्ट आप यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करने का जो ऑप्शन है, अगर आपने पहले से अप्लाई किया है कोई भी वैकेंसी को एनएचएम की, तो आप यहाँ से लॉगिन करेंगे अपने मोबाइल नंबर, पासवर्ड या ईमेल आईडी और पासवर्ड का यूज करके आप लॉगिन करेंगे। फर्स्ट टाइम अप्लाई के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है click here for new registration, आपको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये पेज मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर से होगा, इसमें अपने डेट ऑफ बर्थ को आप सर्च करके सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखेंगे, यहाँ पे क्लिक करके एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपके पास क्या है वो इसमें आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अगर आप यूपी के निवासी हैं तो यस करेंगे और यहाँ पे आप अपने कैटेगरी को अपने नियमानुसार इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यूपी के निवासी नहीं रहेंगे तो आपको सिर्फ जनरल कैटेगरी में ही लिया जाएगा, यहाँ पे सिर्फ जनरल कैटेगरी ही शो होगा। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आप यस करेंगे, यानी कि विकलांग कैंडिडेट है तो यस करेंगे। आगे आपका इसका डिटेल्स कंप्लीट देना पड़ेगा। अगर आप ई एक्स सर्विसमैन है तो यहाँ पे आप यस करेंगे, इसका भी डिटेल्स आपको आगे देना पड़ेगा। अभी आपका ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने का जो प्रोसेस है वो दिख रहा है। यदि आप नहीं है तो इसमें आप नो कर सकते हैं और इसमें भी आप नो कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा मिल जाती है, इस बॉक्स में लिखनी है एंड यहाँ सबमिट के ऑप्शन को क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे मैसेज कुछ इस प्रकार से दिखाया जाता है, जिसमें बताया जाता है आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुकी है सक्सेसफुल।
अब आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको आपके मेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक मैसेज मिलेगा जिसमें आपका पासवर्ड और आपकी लॉगिन करने की आईडी दिखाई जाएंगी। इसे ओके के बटन को क्लिक करना है। इसके बाद ऑटोमेटिक आपको रीडायरेक्ट किया जाएगा इस पेज पर, जहां से आप लॉगिन करेंगे। तो लॉगिन करने के लिए आपको अपने मेल आईडी या मोबाइल नंबर में मैसेज जो है वो चेक करनी है। यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर यानी कि जो फॉर्म फिल करते समय मोबाइल नंबर दिया है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड आपको लिखनी है और यहाँ पे कैप्चा आपको मिलेगा, इस बॉक्स में लिख के लॉगिन करनी है। यदि आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ से आप अपने पासवर्ड को दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म कुछ इस प्रकार से शो होगा, जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे शो होंगी। नीचे आपको ये सारे ऑप्शंस फिल करने पड़ेंगे, मैंने इसमें फिल कर लिया है। यहाँ पे आपको अपने पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे आपको अपने माता का नाम लिखना है, आपका जेंडर क्या है वो जेंडर यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन करा लिए हैं तो यहाँ पे आप येस करेंगे, अगर आप नो करेंगे तो अनक्वालिफाइड रहेंगे। यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस लिखना है, जिसमें अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ये सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपको फिल करनी है। इसके बाद आप नीचे करेंगे, यहाँ पे आपको सेम एज का ऑप्शन मिलता है। अगर आप सेम एड्रेस पे रहते हैं तो आप जैसे इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे सारा एड्रेस कॉपी होकर नीचे ऐड हो जाएगा। किसी और पता पे आप रहेंगे तो वो एड्रेस यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल्स आपको लिखना है। सबसे पहले आपको अपने टेंथ की क्वालिफिकेशन, इसके बाद ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन, इसके बाद बीएससी नर्सिंग की क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन को ऐड करने के लिए यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम, यहाँ पे बोर्ड का नाम और इसके बाद पास होने की ईयर, परसेंटेज से पास हुए तो परसेंटेज को आप सिलेक्ट करेंगे, ग्रेड सिस्टम से पास हुए तो ग्रेड सिस्टम को। इसके बाद कितना नंबर पाए हैं वो, कितने नंबर की होती है वो, और यहाँ पे परसेंटेज। सेम इसी प्रकार आपको अपने सारे क्वालिफिकेशन डिटेल्स को एक एक करके ऐड कर लेनी है। आपके पास कोविड की एक्सपीरियंस कोई क्लेम सर्टिफिकेट है तो वो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो भी कर सकते हैं। आपके पास 12 मंथ की एक्सपीरियंस है वो आप इसमें ऐड करेंगे। जितना भी आपके पास एक्सपीरियंस है वो आप इसमें ऐड करेंगे कोविड की। एंड यहाँ पे अगर आप फ्रीडम फाइटर है तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। एंड यहाँ अपडेट के बटन को क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है। ये जेपीजी फाइल या पीएनजी फाइल अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है चूज फाइल का, आपको इस पर क्लिक करना है। साइज जो है वो 500 केबी की मैक्सिमम मांगी गई है। इस पर क्लिक करेंगे, जहाँ पे आप अपना फोटोग्राफ रखे हैं वहाँ पे आपको जानी है, फोटो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ओपन के ऑप्शन को क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन मिलता है अपलोड फोटो का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद मैसेज मिलेगा कि आपकी जो फोटो है वो सक्सेसफुल अपलोड हो चुकी है। यहाँ ओके के ऑप्शन को क्लिक करना है। इसके बाद आपका फोटो का जो प्रीवियस है वो कुछ इस प्रकार से शो हो जाएगा। अब यहाँ पे सेम प्रोसेस करके आपको अपने सिग्नेचर को भी इसमें ऐड कर लेनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करनी है। ओनली इसमें पीडीएफ फाइल मांगी गई है, मैक्सिमम 500 केबी की साइज इसमें मांगा गया है। आप जो भी डॉक्यूमेंट्स इसमें सेलेक्ट करेंगे उस डॉक्यूमेंट्स को आपको अपलोड करना पड़ेगा। आप चाहे तो serial wise tenth, twelfth, BSc और उसके बाद आप इसमें आईडी प्रूफ, ये सारे डॉक्यूमेंट्स एक एक करके आपको इसमें अपलोड करनी है।
तो सबसे पहले यहाँ पे हम टेंथ सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद चूज फाइल के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। ये पीडीएफ फाइल आप इसमें ऐड करेंगे। टेंथ की सर्टिफिकेट आप जहाँ पे रखे हैं वहाँ पे जाइए, अपने सर्टिफिकेट को सिलेक्ट कीजिए, ओपन के ऑप्शन को क्लिक कीजिए और सबमिट पीडीएफ फाइल के ऑप्शन को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको मैसेज मिलेगा कि आपकी जो डॉक्यूमेंट्स है वो सफलतापूर्वक ऐड हो चुकी है। यहाँ ओके के बटन को क्लिक करना है। इसके बाद सेकंड डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जहाँ पे आप अपना फाइल रखें वहाँ आप जाइए, फाइल को सिलेक्ट कीजिए, ओपन के ऑप्शन को क्लिक कीजिए, इसके बाद सबमिट कर लीजिए। अब जितने भी फाइल्स अपलोड करेंगे नीचे यहाँ पे आप देखेंगे सारणी में आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो ऐड होते जाएगा। तो चलिए जितनी भी फाइल्स में मांगी गई हैं ज़रूरत के लिए उसे हम अपलोड कर लेते हैं। इसमें जितने भी डॉक्यूमेंट्स मांगा गया है हमने यहाँ पे एक एक करके ऐड कर लिया है। अब इसके बाद हमको नीचे करनी है। यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को चेक भी कर सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन डॉक्यूमेंट्स और अपलोड करनी है। पहला जो डॉक्यूमेंट्स है डोमिसाइल डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। इसके बाद आपको अपने कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करनी है। इसके बाद कोविड की कोई सर्टिफिकेट है वो आप इसमें अपलोड करेंगे। यदि आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करते हैं तो आप इसमें एलिजिबल नहीं रहेंगे, फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स इसमें ऐड करनी है। सो ऐड करने के लिए आपको सेम प्रोसेस करना है। चलिए ये भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेते हैं। अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स है उसे अपलोड करने के बाद आप नीचे यहाँ पे व्यू करके चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने क्वालिफिकेशन या पर्सनल डिटेल्स को चेंज करना होगा तो इस पर क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं। आगे बढ़ने के लिए यहाँ नेक्स्ट डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस एंट्री का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड कुछ इस प्रकार से ये पेज मिल जाएगा। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जो भी डिस्ट्रिक्ट के लिए जॉब आपको करना है उस डिस्ट्रिक्ट को आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी प्रेफरेंस चाहिए उसे आप इसमें सेलेक्ट करके यहाँ ऐड डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस के बटन को क्लिक करेंगे, सक्सेसफुल ऐड हो जाएगा। इसमें जितनी डिस्ट्रिक्ट दी गई है वो सारे डिस्ट्रिक्ट को आपको इसमें ऐड करनी है। ऐड करने के बाद ही आप अपने आवेदन फॉर्म को लॉक कर सकते हैं इसमें और अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे जितनी भी इसमें डिस्ट्रिक्ट दिया गया है 75 डिस्ट्रिक्ट है, वो सारे डिस्ट्रिक्ट को हम एक एक करके इसमें ऐड कर लेते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी ऊपर नीचे चाहेंगे उसे आप ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको लॉक करनी है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉक के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो लॉक हो जाएगी। अब इसमें आप चेंज नहीं कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ ओके के ऑप्शन को आप क्लिक करेंगे। कुछ इस प्रकार से आपका डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस आपने जो ऐड किया रहेगा वो दिखाया जाएगा। नीचे करेंगे इस टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट करनी है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है। यदि आपके फॉर्म में कोई भी डिटेल्स गलत होती है तो आप इसमें एडिट करके चेंज कर सकते हैं। अगर आपके सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स सही होते हैं, आपको फाइनल सबमिट करनी है तो यहाँ पे आपको बटन मिलता है फाइनल सबमिट का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद ओके के बटन को क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो फॉर्म है वो सफलतापूर्वक सबमिट हो जाता है। यहाँ पे आपको मैसेज भी मिल जाता है, recruitment of contractual CHO staff nurse UP NHM की ये पोस्ट आपका सफलतापूर्वक सबमिट हो चुकी है। यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर भी शो हो जाएगा। तो किस प्रकार से आप इसमें आवेदन करेंगे, मैंने आपको सारा प्रोसेस दिखा दिया। इस फॉर्म को प्रिंट करना होगा तो आपको बिल्कुल नीचे करनी है। यहाँ पे प्रिंट करने का बटन मिलता है, आप यहाँ से क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो आप पीडीएफ में इसे सेव करके रख सकते हैं। तो इसमें आवेदन जो फी है वो बिल्कुल फ्री है, किसी भी कैटेगरी के लिए कोई एप्लीकेशन चार्ज नहीं देनी है। आपको फॉर्म फिल करना है तो मैंने आपको सारा प्रोसेस दिखा दिया है। I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। किसी भी प्रकार की कोई सवाल पूछनी है तो हमें आप कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।